हलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब बढ़िया होगा अज हम आपको इस्टरन यूरोप के एक ऐसे देश के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे सबसे छोटी यूरोपियन कंट्री कहा जाता है वो देश जो भले ही बाकी उरोपियन देशों से थोड़ा गरीब है लेकिन शराब के कारोबार के मामले में इस देश का कोई मुकाबला नहीं कर सकता यहां दुनिया का सबसे बड़ा शराब का भंडार है शराब का कारोबार यहां धर्ती के नीचे किया जाता है और तो और पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा शराब इसी देश के लोग पीते हैं। सुनने में शायद अजीब लगे लेकिन यहां के बिल्डिंग्स बॉटल के आखार जैसी है। इंटरनेट स्पीड के मामले में यह देश यूरोप का नंबर वन देश है। लेकिन एक गरीब देश होने की वज़ा से यहां कोई घूमने आना पसंद नहीं करता। दोस्तों हम बात कर रहे हैं यह यूरोप के खुबसुरत देश मॉलडोवा की। अब शायद सोच रहे होंगे कि भला यूरोप में ऐसा कौन सा देश है जो इतना गरीब है और वहां कोई घूमना पसंद नहीं करता। वो देश मॉलडोवा ही है। हलंकि मॉलडोवा की कई खासियते भी हैं जो इस देश को अलग बनाते हैं। आज हम आपको मॉलडोवा से जोड़ी कुछ ऐसी रोचक बाते बताएंगे जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं सना होगा। तो चलिए बिना देर के शरू करते हैं आज के वीडियो। मॉलडोवा देश का लगभग एक तिहाई हिस्सा रोमेनियन मूल का है। इन दोनों देशों में एक जैसी संस्कृते हैं। 1991 में सोवियत यूनियन से आजादे मिले थी। ये देश नौर्थ हीस्ट और साउथ में यूकरेन के साथ अपनी सीमाः साजा करता है। जिबके वेस्ट में मॉलडोवा रूमेनिया के साथ भी अपनी सीमा साजा करता है। मॉल्डोवा 2.6 मिलियन के कुल आबादी वाला देश है जहां कई जातिय समों के लोग रहते हैं जैसे मॉल्डोवन, रुमेनियन, युक्रेनियन आदे मॉल्डोवा कितना गरीब देश है, इस बात का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि सभी यूरोपिय देशों में इसकी जीडीपी सबसे कम है, देश की जीडीपी 34,000 डॉलर से भी कम है इस मामले में यूरोप के दूसरे देशों से मॉल्डोवा काफी पीछे है इस देश की नब्बे प्रतेशत आबादी क्रिस्चन्स की है मॉल्डोवा में दो काफी फेमस चुर्चेज भी हैं जहां देश के इसाई समुदाय के लोग 25 दिसंबर के ठीक दो हफ़तों बाद यानि 8 जन्वरी को क्रिस्मस सेलिब्रेट करते हैं इस दिन के लिए मॉल्डोवा के लोग काफी पहले से ही तैयारियां शुरू कर देते हैं मॉल्डोवा की राजधानी है चेशिनव और ये देश का सबसे बड़ा शहर बे है 1990 में राजधानी चेशिनव को भारी तबाही का सामना करना पड़ा था और 1940 के शरुवात में लाल सिना के हमले के बाद मॉल्डोवा का काफी हिस्सा पूरी तरह से तहस नहस हो गया था ठीक उसी साल इस शहर में भारी भुकम पाया जिसने कई बड़ी इमारतों को भारी नुकसान पहुँचाया इस भुकम के बाद जर्मन सिना ने मॉल्डोवा पर आकरमन कर इस देश के बाहरे हिस्से को खत्म कर दिया था इन दो सालों को मॉल्डोवा के लोग किसी बुरे सपने से कम नहीं मानते मॉल्डोवा देश को योरोप का सबसे गरीब देश इसलिए भी माना जाता है क्योंकि टूरिजम सेक्टर में ये देश काफी पीछे है इस देश में कोई भी घूमना ज्यादा पसंद नहीं करता ऐसा इसलिए भी है क्योंकि इस देश में घूमने की कोई खास जगह नहीं है मॉल्डोवा का मौसम कोछ अलग ही तरह का होता है अकर यहां गर्मी का मौसम है तो गर्मी आपको परिशान कर देगी और सर्दी के मौसम में इतनी ठंड होती है कि लोग अपने घरों से भी कमी बहार नकलते है सर्दियों के मौसम में यहां का तापमान शुन्य से भी नीचे चला जाता है जिबकि बारिश में इस देश में सूखा रहता है वैसे तो मौलडोवा को सबसे सुरक्षित देश माना जाता है लेकिन करप्शन इस देश की सबसे बड़ी समस्या है अब को जान कर हरानी होगी कि मौलडोवा सबसे करप्ट देशों में गिना जाता है जसके खलाफ आए देन लोग यहां सडक पे उतर कर विरोध करते भी नजर आते हैं और ये भी एक कारण है कि आज तक मॉल्डोवा इतना गरीब है ममालीगा मॉल्डोवा की नाशनल डिश है इसे पीले मक्य के आटे से बनाया जाता है इसे परंपरिक रूप से रसीले स्टूज और मांस के वेंजनों के सेथ परोसा जाता है डिश के सबसे उपर पनीर, टैंगी क्रीम और पॉक रैकिंग होता है ये डिश आपको मॉल्डोवा के ज्यादतर रिस्टरॉंट्स में खाने को मिल जाएगा इसके अलावा अंगूर के पतों से बनाया गया सूप भी मॉल्डोवा के लोगों को काफी पसंद है ये सूप यहां की पार्टीज में सबसे ज्यादा सौफ किया जाता है मॉल्डोवा के लोग इस डिश को पीना काफी शुप मानते है जिसनों दरसल मॉल्डोवा एक लैंडलोग देश है जिसके चारों और केवल योरोप के दूसरे देशों के बॉर्डर है यानि किसका मतलब यह है कि मॉल्डोवा में कोई भी बीच या पोर्ट नहीं है ऐसे में यहां का मौसम बहुत सुहाबना मेحسوس होता है इस देश के मौसम की सबसे खास बात यह है कि यहां का मौसम अंगूर के खेती के लिए सबसे अच्छा है मुल्डूवा के बारे में कहा जाता है कि यूरोप में खुलने वाली शराब की हर दूसरी बॉटल यहीं की जमीन से आते है फिर चाहे इस्टरन देशों या वेस्टरन यहां की वाइन सभी को पसंद है तरसल यहां की वाइन के कोई मखाबला ही नहीं है इस देश में शराब का काम पिछले हजारों सालों से चला रहा है इस बात का दावा कई रिपोर्ट कर चुके हैं कि मॉल्डूवा में अंगूर की खेती 25 मिलियन सालों से हो रही है इतना ही नहीं इस देश में अंगूर से शराब बनाने का कारोबार पचले 5000 सालों से चल रहा है मुल्डूवा में माइलस्टे मिच कम्यून में शराब से कई मील फैली हुई सुरंगे हैं यहां दुनिया का सबसे बड़ा वाइन कलेक्शन धरती के नीचे जहां 20 लाख वाइन की बॉटलें स्टोर करके रखे गई हैं यह सुरंग पहले एक चूना पत्थर की खान हुआ करते थे जब खान बंद हो गई तो 1960 के दशक में से माइलस्टे मिच वाइन सेलर बना दिया गया यहां रेड वाइन स्टोर करने पे खास तोर पे ध्यान दिया जाता है आपको जानकर हैरानी होगी कि यह सुरंग करीब 200 किलोमेटर लंबे है माइलस्टे मिच की तरह ही इस सुरंग के पास भी के क्रोवा वाइनरी भी मौजूद है जो दुन्या का दूसरा सबसे बड़ा शराब का भंडार है यह दुनों ही सुरंगे इतनी बड़ी हैं कि यहां के रास्तों के नाम भी रखे गए हैं मौलडोवा का मेन इंकम सोर्स है शराब एक्सपोर्ट करना इस देश से सबसे ज्यादा वाइन रश्या में एक्सपोर्ट के जाते है करीब 90 प्रतिशत वाइन मौलडोवा रश्या भीजा करता था लेकिन 2006 में एक विवाद के करें रश्या ने मॉल्डोवा की वाइन पे पूरी तरह से बैन लगा दिया। रश्या के इस फैसले के बाद मॉल्डोवा की एकॉनमी को काफी ज्यादा नुकसान हुआ था। अपकी जहनकारी के लिए बताने के बिलारोसियंस के बाद मॉल्डोवन दुनिया में सबसे अधिक शराब का सेवन करते हैं। मॉल्डोवा में प्रती व्यक्ति हर साल 6.1 लिटर शराब पी जाते हैं। दुनिया के किसी भी दूसरे देश में इतनी शराब नहीं पी जाते हैं। प्रमुक्त वहारों में से एक है। मॉल्डोवा में घर आने वाले महमानों के लिए अलग तरह की परंपड़ा होते हैं। मौल्डोवा के घरों में आप जूते लेकर नहीं जा सकते हैं यहां के लोग आपके जूते लेकर आपको चपलों के साथ घर में आने की अनुमते देंगे और ये चपल भी मौल्डोवा की ही होगी इसके साथ ये मॉल्डोवा के घरों में जब कभी किसी बच्चे का जन्म होता है तो परिवार की सबसे बुजर्ग महिला ही बच्चे को पहली बार नहलाती है इसके लिए खास तयानिया भी की जाती है बुजर्ग महिला फूल, शहद और दूद के साथ घर में आये नन्य महमान को पहली बार नहलाती है ये मॉल्डोवा की एक खास परांपरा है शराप से खास प्रेम रखने वाले मॉल्डोवा में कई बिल्डिंग्स भी बॉटल की शेप में है ये एक मात्र ऐसा देश है जहां सबसे ज्यादा बॉटल शेप्ड बिल्डिंग्स बनाई गई है इसके साथ ही दुनिया की सबसे बड़ी बॉटल शेप्ड बिल्डिंग्स ट्रॉंग ड्रिंग्स म्यूजियम भी मॉल्डोवा के ट्रिनौका विलेज में है इसके अलावा मॉल्डोवा के क्रिवा के पास एमिल रकॉविटा केव दुनिया की आठवी सबसे बड़ी गुफा है इस केव को 1969 में बनाय गया था इस गुफा के लंबाई 90 किलोमेटर तक के है जहां इस देश के अतिहास से जोड़ी कई सारी चीजें भी रखे गई है मॉल्डोवा को लेकर एक खास बात ये भी है कि इंटरनेट के मामले में ये देश बहुत आगे है 152 देशों के सूची में सबसे ज्यादा इंटरनेट स्पीड आक्सेस के मामले में मॉल्डोवा तीसरे स्थान पर है मॉल्डोवा के चारुन तरफ घने जंगल है और इन जंगलों में हॉन बीम, ओक, लिंडन, बीच, मेपल, वाइल पेर और वाइल चेरी जैसे पेड़ पाय जाते हैं यहां के पेड़ सबसे बहतरीन माने जाते हैं मॉल्डोवा में पेड़ों की कोई कमे नहीं प्रपोर्ट्स के मताबिक यहां के कुछ पेड़ तो 600 साल पुराने भी बताय जाते हैं साथी मॉल्डोवा के इन ही जंगलों में जैनवरों की अलग-अलग तरह की प्रजातियां भी पाय जाते हैं सुर, भेडिये, पैजर, जंगली बिलिया, हिरन, खरगोश, लोमडी, कस्तोरी और कई पक्षियों की कई तरह की प्रजातियां इस देश में पाय जाते हैं यहाँ जैनवरों की ऐसी प्रजातियां हैं जो आपको किसी भी यूरोपियन देश में देखने को नहीं मिलेंगे और इन्ही मेंसे एक है डेनोथेरियम इस प्रजाति का सबसे पुराना हाथी मॉल्डोवा में ही मिला था मरने के बाद इस हाथे का कंकाल यूरोप के दूसरे सबसे बड़े म्यूजियम में रखा गया है अगर आपको बर्ज से प्यार है तो मॉल्डोवा आपके लिए एक ड्रीम डिस्टिनेशन हो सकते है क्योंकि यहां बर्ज की 300 से ज्यादा प्रचातियां पाई जाते हैं दोस्तों मॉल्डोवा के मठ यानि के मॉनेस्ट्रीज काफी प्रसिद हैं आपको यहां कई साल पुराने मॉनेस्ट्रीज देखने को मिलेंगे केप्रियाना मठ मॉल्डोवा रेपब्लिक के सबसे पुराने मठों में से एक है जो 1420 के दशक के शुरुवात में बनाया गया था इसकी स्थपना के तुरंट बाद मठ को अलेक्जैंडरिस सेल बना दिया गया था अब इसे एक रोयल स्टेटस दिया गया है इसके अलावा इस जगा को अलेक्जैंडर दे गुड, स्टीफन डेल मार या स्टीफन दे ग्रेट और अलेक्जैंडरियो लूपिनेउ के नाम से भी जाना जाता था इस देश का इतिहास काफे पुराना है वह पिकम लोगों को इस बात की जानकारी होगी कि पुराने समय में आज का मॉल्डोवा डेसिया का हिस्सा हुआ करता था उसके बाद ये रोमन सामराज्य के अधीन आ गया दोस्तों मॉल्डोवा की करेंसी है मॉल्डोवन लियू जो करीब 4 भारती रूपियों के बराबर है तो दोस्तों ये था योरोप का सबसे छोटा देश मॉल्डोवा उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे ये एपिसोड पसंद आया होगा हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आज के वीडियो में आपको मॉल्डोवा की कौन सी बात सबसे ज्यादा अच्छे लगे क्या कभी आप गए हो मॉल्डोवा और अगर गए हो तो आपका experience कैसा रहा ये भी हमारे साथ शेयर जरूर कीजेगा साथे इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ शेयर करना न भूलिएगा हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर कर दीजेगा वीडियो को अन तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अब सब फिर मुलाकात होगी एक और ने वीडियो के साथ